हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं नवोदय विद्यालय समिति की तरफ से जो अभी कुछ दिन पहले वैकेंसी आई थी, उसके जो नॉन टेक्निकल वेरियस पोस्ट के अंदर जो आपकी रिक्रूटमेंट के लिए फॉर्म अप्लाई हुए थे, उसका जो है admitcard out हो चुके हैं। और किस पोस्ट का एग्ज़ाम किस दिन होगा और किस पोस्ट का क्या syllabus है, इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। syllabus क्या होगा और डेट क्या होगी एग्ज़ाम की, और आपकी जो इसके अंदर सबसे आपकी मेन चीज़ क्या रहती है, आप बार बार एसएमएस करके पूछते भी हैं कि PREVIOUS CUT OFF क्या थी, तो वो भी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट से। तो ये आप देख सकते हैं, ये इसके अंदर पोस्ट थी। इसके अंदर जो सबसे ज़्यादा फॉर्म फिल हुए थे वो सीरियल नंबर पाँच पे जेएनवी क्रेडिट पे हुए थे। इसका जो एग्ज़ाम है वो नौ मार्च को होगा और आप उसी प्रकार से देख सकते हैं। Admitcard डाउनलोड करने का जो लिंक है वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। आप वहाँ से अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना पासवर्ड डालकर जो है admitcard निकाल सकते हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर चाहिएगा और आपका उसमें पासवर्ड चाहिएगा। तो आप इसके अंदर देख सकते हैं ये टोटल इनकी सोलह पोस्टें हैं और इन पर जो admitcard है इन्होंने जारी कर दिए गए हैं। जो सबसे पहले एग्ज़ाम होगा वो आठ मार्च को होगा और वो फीमेल स्टाफ नर्स का होगा। इसके अंदर इन्होंने ये नोटिस जारी कर दिया गया है। और अगर मैं दूसरे नोटिस की तरफ आपको बताऊं तो इसके अंदर आप देख सकते हैं कि ये तो आपका नोटिस है एग्ज़ाम का। और अगर मैं syllabus की बात करता हूं तो syllabus में आप देख सकते हैं, syllabus ये रहा आपका syllabus, और इसका भी जो लिंक है वो मैं आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसके अंदर आप देख सकते हैं ये नवोदय विद्यालय समिति का ही ऑफिशियल नोटिस है और इसके अंदर सोलह के सोलह पोस्ट के अंदर आपको बताया गया है क्या ग्रुप है, क्या ये सब है, वैकेंसी कितनी कितनी है। तो हमें बात करनी है सिर्फ syllabus के बारे में। तो syllabus में हम नीचे चलेंगे।
तो मेनली हम इसके अंदर बात करेंगे जेएनवी की, जो कि पोस्ट 12 है, ये रहा, इसके बारे में हम बात करेंगे। और इसके अंदर आप देख सकते हैं 130 नंबर का पेपर होगा आपका, 130 ही नंबर आपके इसके अंदर होंगे और ढाई घंटे का आपका एग्ज़ाम होगा और इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग जो है वो रहेगी, नेगेटिव मार्किंग इसके अंदर रहेगी। और इसके बाद जो सेकंड आपका इसमें टाइपिंग टेस्ट होगा वो जब होगा जब आप फर्स्ट स्टेज को क्लियर कर लेंगे। इसके अंदर का जो डीपली syllabus है, यानी कि जो रीजनिंग में क्या क्या आएगा, मैथ में क्या आएगा, ये सब जानने के लिए आपको इस लिंक को ओपन करके देखना होगा। जैसे कि मैं बता दूं, ये 130 नंबर का पेपर होगा, 130 इसमें सवाल होंगे। इसके अंदर मेंटल रीजनिंग जो है वो 20 नंबर की 20 मार्क्स की आएगी और जो मैथ है आपका 20 नंबर 20 मार्क्स का आएगा। अवेयरनेस जो है आपकी तीस, 30 नंबर की आएगी। और सबसे बड़ी जो इसके अंदर बात है वो इंग्लिश और हिंदी दोनों आएंगी और दोनों 15-15 मार्क्स की इसके अंदर आपसे पूछी जाएंगी। और पांचवा पार्ट जो होगा वो आपका कंप्यूटर नॉलेज का होगा, जिसके अंदर आपसे 30 सवाल पूछे जाएंगे। वो सबसे बड़ा जो रोल प्ले करेगा इसके अंदर वो आपका कंप्यूटर ही करेगा, क्योंकि कंप्यूटर आपसे इसके अंदर सॉफ्टवेयर हार्डवेयर सब आपसे पूछ लिया जाएगा। तो आप ये मत सोचिएगा कि मैं हार्डवेयर ना करूं या सॉफ्टवेयर कर लूं, शॉर्ट कीज़ कर लूं, मतलब हाई लेवल तक भी आपसे पूछा जा सकता है कि इसकी कट ऑफ क्या रह सकती है। ये आप देख सकते हैं, ये पिछले बार की 2015 की नोटिस है और इसके अंदर जो है आप कट ऑफ देख सकते हैं कि कट ऑफ जो है वो कितनी गई है। इसके अंदर बहुत से जो इनके एग्ज़ाम है वो कुछ 100 मार्क्स के होते हैं और कुछ 130 के होते हैं। तो उस तरीके से आप, मैं इसका लिंक जो है वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से चेक कर लेना कि कौन सी पोस्ट के लिए कितनी कट ऑफ गई है। ये आप देख सकते हैं 2018 को, 2018 को इसका जो है डेट अनाउंस हुई है। और ये आप नीचे अगर स्क्रॉल डाउन मैं इसको करता हूँ तो ये आप देख सकते हैं, ये इनके ये जो हैं ये टोटल मार्क्स हैं, रो ये इनके रो मार्क्स हैं और ये इनके प्रोहिबिटेड यानी कि नॉर्मलाइज्ड मार्क्स हैं। नॉर्मलाइज्ड मार्क्स का आपको ज़्यादा फ़र्क इसके अंदर नहीं पड़ेगा क्योंकि एक ही शिफ्ट है और एक ही शिफ्ट में 2 से या 3 शिफ्टों में आपके पेपर होंगे एक ही दिन के अंदर, तो आपको 1 या 2 मार्क्स से ज़्यादा का नॉर्मलाइजेशन में फ़र्क नहीं पड़ने वाला। इसकी जो कट ऑफ है वो काफ़ी कम गई थी पिछली बार, अब रीज़न क्या रहा ये पता नहीं, लेकिन आपको मैं दिखा देता हूँ। 961 इसके अंदर टोटल पेज हैं और आप सारी चीज़ें चेक कर लीजिएगा कि आपने किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया था और उसकी कट ऑफ क्या गई थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और आप भी गवर्नमेंट जॉब की जो अपडेट है उससे पल पल अपडेट रहना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.